एक बार एक कुत्ते ने जंगल में एक शेर को देखा। शेर उस कुत्ते से बहुत ज्यादा बड़ा था और कुत्ते को दार लगा। लेकिन शेर ने कुत्ते को कुछ नहीं कहा और चुपचाप आगे बढ़ गया। कुछ देर बाद कुत्ते ने एक chidiya को देखा। chidiya बहुत छोटी थी और कुत्ते के पास आकार रो रही थी। कुत्ते ने पूछा, क्या हुआ chidiya, क्यों रो रही हो? chidiya ने बताया, शेर ने मेरे बच्चे को पकड़ लिया है, मेरी मदद करो प्लीज। कुत्ते ने सोचा कि शेर बहुत बड़ा है और उससे लड़ना बेकार है, लेकिन chidiya की मदद करना उसकी जिम्मेदारी है। उसने chidiya को साथ लेकर शेर के पास जाना शुरू किया। जब शेर ने कुत्ते को देखा तो उसने कहा, तू अभी तक जिंदा है, बहुत हिम्मत है तुझ में, क्या चाहिए? कुत्ते ने कहा, chidiya की बच्ची चाहिए, यूज छोड़ दू। शेर मुस्कुराकर बोला, तुझे क्या लगता है मैं अपनी खुद की रोटी कैसे कमाऊंगा? मैं ये chidiya को अपने बच्चों का। शेर ने अपनी बात पूरी नहीं की और उसके हाथ से अचानक एक शिकार दौड़कर गुजर गया। कुत्ते ने देखा कि शिकार शेर के पास से निकल गया था और उससे पता चला कि शेर ने शिकार किया था। शेर को शिकार करने की वजह से chidiya के बच्चे को छोड़ना मुश्किल हो गया था। कुत्ते ने सोचा कि अब उससे कुछ करना ही होगा। वो शेर के पीछे दौड़ने लगा और शेर को पकड़कर शिकार को छीन लिया। शेर ने कुत्ते को देखकर क्रोधित होकर उससे मरने की कोशिश की, लेकिन कुत्ते ने chidiya के बच्चे को छोड़ दिया और शेर के हमले से भाग गया। chidiya बहुत खुश हुई और कुत्ते को धन्यवाद दिया। कुत्ते ने कहा, ये मेरा फर्ज था, मैं बस सही चीज को सही जगह पर रखना चाहता हूँ। chidiya ने कुत्ते को बहुत समझाया कि ये शेर बहुत बड़ा और खतरनाक है और कुत्ते ने भी उसकी बात सुनी। लेकिन कुत्ते ने भी अपनी जिम्मेदारी को समझ लिया और शिकार के लिए शेर को मारने की जगह chidiya के बच्चे को बचाने के लिए उसके पीछे दौड़ना चुना। जंगल में कुत्ते ने एक बहुत बड़ा साहस दिखाया और अपनी जिम्मेदारी को निभाया। ये कहानी हमें ये सिखाता है कि अपनी जिम्मेदारी को निभाने के लिए कभी-कभी साहस और हिम्मत का सहारा लेना जरूरी होता है।